आपको टेररिस्ट आपकी यूट्यूब की हिस्ट्री भी बना सकती है, आपको टेररिस्ट आपकी गूगल की हिस्ट्री भी बना सकती है। सलाम नमस्कार, मेरा नाम जैद खान है। मुद्दा बहुत इंपॉर्टेंट है। जिस नए समाज में हम जी रहे हैं वो समाज कट्टरता से बिल्कुल भर चुका है। इतना भर चुका है कि हल्दीराम नमकीन पैकेट पर छपे हुए कुछ उर्दू के शब्द, उन शब्दों से भी लोगों को दिक्कत होने लगी है। हालांकि हल्दीराम में तो राम भी था, हल्दी राम, फिर भी लोग बाज नहीं आ रहे हैं। सच माने जितना हमने राम को पढ़ा है, जितना समझा है, वो एक बहुत बेहतरीन इंसान थे। अगर वो इस दौर में होते ना ऐसा करने देते, ना वो ऐसा करते जैसे उसके नाम को लेकर लोग कर रहे हैं। ये कट्टरता अगर आपको लगता है कि आम लोगों में है तो भी आप गलत है। ये कट्टरता हाई अथॉरिटीज़ में भी है, ये कट्टरता हाई ऑफिसर्स में भी है। अभी सी एस डी एस की रिपोर्ट आई थी, स्टडी आई थी, और उन्होंने बारह से पंद्रह हज़ार ऑफिसरों से अलग-अलग इक्कीस स्टेट्स की पुलिस से पूछताछ की कि कोई कांड होता है और उस कांड के दौरान दो लोग खड़े मिलते हैं, एक हिंदू है एक मुसलमान है, तो किस पे आप ज़्यादा शक करेंगे? ऑब्वियसली 65 एंड 75 पुलिसकर्मियों ने कहा कि हम मुसलमान पर ज़्यादा शक करेंगे। ये कट्टरता है और कुछ भी नहीं। मुद्दा यह है, मैं हर रोज़ एक चीज़ को रोज़ाना अपग्रेड होते हुए देख रहा हूँ और मैं क्लियरली कहूँगा कि ये काम indianmuslim कर रहे हैं। काम क्या है? किसी भी पाकिस्तानी सेलिब्रिटी का फ़ोटो उठाकर उसके बारे में अच्छा बुरा लिखना, किसी भी पॉलिटिशियन का फ़ोटो उठाकर उसके बारे में अच्छा बुरा लिखना, किसी भी खूबसूरत हथियार का फ़ोटो अपने फीड पर शेयर करना और ऐसा लिखना कि बस ये मिल जाए तो बहुत कुछ मिल जाएगा, इस तरह की हरकत करना ये वाकई में ही बहुत गलत है। और intelligence आपको सर्वेलेंस पर ऐसी हरकतों की वजह से ही डालती है। आपको टेररिस्ट आपके यूट्यूब की हिस्ट्री भी बना सकती है, आपको टेररिस्ट आपकी गूगल की हिस्ट्री भी बना सकती है। इसका रिसेंटली एग्जांपल ये है कि मुर्तज़ा अब्बासी नाम का लड़का गोरखपुर के किसी मंदिर में जाकर एक हथियार से, एक तलवार से पुलिसकर्मी पर हमला करता है जिहादियों की तरह, जिहादियों की तरह नारा लगाकर। और जिहाद का असली मकसद होता है जद्दोजहद करना। फॉर एग्जांपल, मैं कोई एग्ज़ाम देने वाला हूँ और उस एग्ज़ाम में अगर मुझे अच्छे नंबर चाहिए तो मुझे अच्छी पढ़ाई करनी पड़ेगी। तो वो जो पढ़ाई का दौरान हुआ है, जो पढ़ाई का टाइम हुआ है, वो एक जद्दोजहद है। यानी अच्छे नंबर पाने के लिए अगर मैं अच्छी मेहनत करूँगा तो जद्दोजहद करना हुआ, ये जिहाद है। किसी को मारना, बेकसूर लोगों को मार देना, ये जिहाद है ही नहीं, कहीं पर भी नहीं लिखा हुआ। तो मुर्तज़ा अब्बासी को पुलिस पकड़ लेती है। पुलिस कहती है कि हम इस मुर्तज़ा अब्बासी को दो महीने से खोज रहे हैं, दो महीने से इसको सर्वेलेंस पे डाल रखा है। ये यूपी पुलिस कहती है, यूपी एटीएस कहती है। इन्होंने पाँच तारीख को दिल्ली की फ़्लाइट कर रखी थी, वहाँ पर नहीं गए, क्यों नहीं गए? इन्होंने नेपाल से लेन देन कर रखा था, क्या वजह थी? और एटीएस ने अपने पक्ष में कहा कि इसका जब हमने लैपटॉप मिला, फिर इसके मोबाइल फ़ोन हमें मिले, तो इसने डॉक्टर जाकिर नाइक, जो कि इस्लामिक स्कॉलर हैं, उसे कुछ लोग स्कॉलर मानते हैं, कुछ लोग नहीं मानते हैं, उनकी एक वीडियो को ग्यारह बार से ज़्यादा देखा गया। और इन्होंने एक वीडियो को आई एस आई एस के एक वीडियो है, उसके चीफ की वीडियो को दस से ज़्यादा बार देखा गया है। ये एटीएस का पक्ष था जो अनलॉजिकल लगा मुझे, मतलब इसमें कोई लॉजिक नहीं था।
जो ओसामा बिन लादेन ने हवाई जहाज़ को हाईजैक किया था और अमेरिका के टावर पर बम ब्लास्ट करवाया था, ब्लास्ट करवाया था, उस वीडियो को मैंने पिछले महीने कम से कम दस बार देखा। और एक आईएसआईएस के लोग किसी आदमी का कत्ल करते हैं, वो वीडियो मैंने पाँच छः बार देखी। इसका मतलब ये है कि फिर तो हमारे भी लिंक है किसी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन से, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं। मुर्तज़ा अब्बास की फैमिली कहती है कि वो मेंटली ठीक नहीं है, वो उसका जो मानसिक संतुलन है वो बचपन से ही ख़राब रहा है, वो ऐसी हरकतें करता ही रहता है, कभी छत पे चढ़कर गिरने की धमकी देता है, कभी कुछ कभी कुछ। हालांकि मैं उसका समर्थन नहीं कर रहा हूँ, उसने गलत किया है तो कोर्ट है, कोर्ट उसे गिल्टी पाएगी, उसे सज़ा मिलनी चाहिए, बात ख़त्म। लेकिन मुद्दा यह है कि जो हम हरकत कर रहे हैं सोशल मीडिया पर, कुछ भी हम शेयर कर रहे हैं, बहुत गलत है। आपको किसी भी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन से लिंक करना या फिर लिंक करवाना आपके हाथ में है ही नहीं, ये तो बहुत आसान है किसी भी डिपार्टमेंट के लिए। हालांकि मैं डिपार्टमेंट को ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि डिपार्टमेंट सारे गलत हैं, लेकिन ऐसा हुआ है, न जाने कितने बेकसूर लोग बेगुनाह होते हुए भी बीस बीस तीस तीस साल जेल में काट चुके हैं। उसकी ज़िंदगी कौन वापस लौटाएगा? कोई नहीं। तो प्लीज़ आप इन चीज़ों से बचिए, ये बहुत हानिकारक चीज़ें हैं। अपने आप को बचाइए, अपनी फैमिली को बचाइए, जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ऐसी हरकत करके ना आप खूबसूरत लग रहे हैं, ना आपकी कोई भी सोशल मीडिया की फीड जो है, जो वॉल है, वो खूबसूरत लग रही है।